अगर आपकी भी इन आने वाले महीनों में डिलीवरी होने वाली है, यानी कि सर्दियों के मौसम में आपकी डिलीवरी होने वाली है और आप चाहते हो कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी ही हो, तो जो मैं इस वीडियो में आपको चीज़ें बता रही हूँ ना, वो आप जरूर कीजिएगा। आप समझ लीजिए हंड्रेड परसेंट नॉर्मल डिलीवरी ही होगी आपकी इन चीज़ों को अपनाने के बाद। तो चलिए जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, एक भी पॉइंट आपसे मिस नहीं होना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। मैं हूं रेशु आप सभी के साथ। सबसे पहली चीज है, अगर इस समय आपके शरीर में खून की कमी हो रही है, आपका जो हीमोग्लोबिन है वो 11 पॉइंट तक नहीं है, यानी कि 11 पॉइंट तक आपका हीमोग्लोबिन नहीं है, तो फिर आपको बढ़ाना शुरू कर देना है। कैसे बढ़ेगा? सर्दियों का मौसम है, हरी हरी सब्जियां आएंगी, गाजर, चुकंदर और पालक, मेथी, भथुआ, बहुत सारी चीज़ें आती हैं इस समय हरी हरी। तो आप हरी सब्जियां खाना जल्द से जल्द शुरू कर दीजिए। इनमें भरपूर मात्रा में आयरन होता है, जिससे आपका हीमोग्लोबिन बढ़ेगा। साथ ही आप अपनी डाइट में आज से ही दो अखरोट की गिरी, किशमिश, खजूर लेना शुरू कर दीजिए। आप टमाटर सस्ता हो जाएगा ठंडी में, तो टमाटर की सलाद खाइए। टमाटर काट के कच्चा उसमें आप काला नमक डाल के, चाट मसाला डाल के खाइए, बहुत टेस्टी रहेगा, बहुत अच्छा लगेगा और आपके लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा। ये आपके हीमोग्लोबिन यानी कि खून की मात्रा को भी बढ़ाएगा। साथ ही साथ आप अपनी डाइट में सेब और कीवी खाना शुरू कर दीजिए। अगर हो सके तो एक कीवी आप डेली खाइए, तो इससे आपका हीमोग्लोबिन तेजी से बढ़ जाएगा। और जो डॉक्टर ने आपको आपकी आयरन की मेडिसिन दी है वो भी लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसको भी बिल्कुल भी मिस ना करें, डेली वो टैबलेट ज़रूर लीजिएगा। तो इन तरीकों से आप अपने खून की मात्रा को बढ़ा सकते हो, जिससे कि नॉर्मल डिलीवरी आसानी से होगी। सेकंड पॉइंट है, अभी तक आपका कितना वेट बढ़ चुका है, कितने केजी आपका वेट है, कमेंट्स में जरूर शेयर कीजिएगा मुझे। तो अगर आपका वेट इस समय ज़्यादा ही बढ़ गया है, सत्तर के बिल्कुल पार पहुंच गया है, तो मतलब आप ओवरवेट हो रहे हो, मतलब आपका वजन ज़्यादा बढ़ रहा है। वैसे प्रेगनेंसी में 10 से 12 किलो तक वजन बढ़ना नॉर्मल होता है, लेकिन आपका वजन और भी ज़्यादा बढ़ गया है, इससे तो आप ओवरवेट में आ चुके हो। तो अपने वजन को कंट्रोल करना आप शुरू कर दीजिए। जितनी भी आपने बाहर की तली भुनी चीज़ें खाई हैं, तेल वाली, मसालेदार, जो भी आपने बाहर का खाना खाया वो आप बिल्कुल बंद कर दीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा अपने घर का बना हुआ हेल्दी खाना शुरू कर दीजिए। साथ ही साथ आप जूसेस, फ्रूट्स ले सकते हो, पानी खूब सारा पीजिए, इससे आपका वजन कंट्रोल में आएगा और आपकी नॉर्मल डिलीवरी में आसानी होगी। क्योंकि जब आपका वजन ज़्यादा बढ़ जाता है तो बच्चे के बाहर आने का जो रास्ता है वो छोटा हो जाता है, क्योंकि वहाँ भी फैट इकट्ठा हो जाता है। इस वजह से आपकी नॉर्मल डिलीवरी में परेशानी आती है। तो आपको अपना वजन कम अब जल्द से जल्द शुरू कर देना है करना, जिससे कि नॉर्मल डिलीवरी आसानी से हो। लेकिन अगर आपका वजन सही से बढ़ता आ रहा है तो फिर टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तीसरा पॉइंट है, अगर आपका बीपी बहुत ज़्यादा हाई जा रहा था अभी तक, तो आप बीपी को कंट्रोल करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगर आपका हाई बीपी रहा तो नॉर्मल डिलीवरी में दिक्कत आ सकती है, क्योंकि आप जब पुश करोगे दर्द होगा आपका, तो आपका बीपी हाई हो सकता है, जिससे आप बेहोश हो सकते हो।
तो ऐसे में फिर सिजेरियन डिलीवरी ही की जाती है। तो इसलिए इस पर भी ध्यान दीजिए, अपनी डाइट में नमक बिल्कुल कम से कम इस्तेमाल कीजिए। अगर नमक इस्तेमाल कर रहे हो तो सफ़ेद वाला नमक इस्तेमाल मत कीजिए, जो सेंधा नमक होता है उसका सेवन कीजिएगा। और साथ ही साथ ऑयली खाना जो है, घी है, ज़्यादा तेल की चीज़ें हैं, वो भी बंद करिए इस टाइम पे, नहीं तो बीपी और ज़्यादा हाई हो। चौथा पॉइंट है, जब आपका नौवां महीना लगता है ना, उससे एक महीने पहले यानी कि आठवें महीने से आप गुनगुना पानी पीना शुरू कर दीजिए। तो इससे आपकी जो पेल्विक मसल्स हैं वो फ्लेक्सिबल बनेंगी, वो फैलेंगी, उनमें रिलैक्स मिलेगा और बच्चेदानी का मुंह भी समय पर खुलेगा। तो आठवें महीने से आप थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी पीना शुरू कर दीजिए, ठंडी चीज़ें बिल्कुल बंद करिए। पांचवा पॉइंट एंड लास्ट पॉइंट है कि आपको इस टाइम पे छोटी छोटी एक्सरसाइजेस करना शुरू कर देना है, जैसे कि आप बटरफ्लाई, स्क्वाटिंग, डक वॉक, ये सारी चीज़ें कर सकते हो। नहीं तो आधा घंटा सुबह और आधा घंटा शाम को वॉक कर लीजिए। और अगर ये भी नहीं कर सकते तो नॉर्मली अपने घर का जो काम है छोटा मोटा वो तो करते ही रहिए, साथ में एक कमरे का झाड़ू पोछा आप दोनों टाइम कर सकते हो। जैसे कि उकड़ू पोज में बैठ के झाड़ू लगाना, उकड़ू पोज में बैठ के पोछा करना एक कमरे का, ज्यादा नहीं केवल एक ही एक कमरे का। ध्यान दे पेट पर आपके दबाव बिल्कुल ना पड़े, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो ये मेन पांच पॉइंट है जो मैंने आपको बताया, इन पर ध्यान देना शुरू कर दीजिए, आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने से कोई रोक नहीं सकता। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। THANKS FOR WATCHING.